तो लास्ट क्लास में हमने जो कवर किया था जल्दी से उसको रिपीट कर लेते हैं। आ, क्या किया था कि आप जब भी ZBrush ओपन करेंगे तो ये लाइट बॉक्स आपका यहाँ पर बिल्कुल ऐसा ओपन होगा, तो इसको आपको हटाना है। आप यहाँ से भी कोई मॉडल ले सकते हैं, पर यहाँ से अभी नहीं लेना है, इसको हटाना होगा आपको लाइट बॉक्स को। तो लाइट बॉक्स को यहाँ पर देखिए ऑप्शन आ रहा है, इसको आप क्लिक कर सकते हैं, वो हट गया। अब आपको बिल्कुल से फ्रेश फाइल लेनी है, नई फाइल लेनी है, तो आपको डॉक्यूमेंट में जाना होगा। यहाँ से आपको न्यू डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है। ये पूछ रहा है कि जो अभी आपने बनाया हुआ है क्या उसको सेव करना है। आपको लगता है कि सेव करना है तो आप कर सकते हो यस के साथ में, लेकिन अभी ऐसा कुछ है नहीं जिसको सेव किया जाए, नो कर लेते हैं। तो आपका यहाँ पर बिल्कुल फ्रेश थ्री डी सीन यहाँ पर आपके सामने आ गया है। अब यहाँ पर आप कुछ बनाना चाहते हो तो यहाँ पर क्या बनाना है वो कैसे डिसाइड करेंगे। तो यहाँ पर आप देखोगे ये टूल जो यहाँ पर पैनल दिखाई दे रहा है, बहुत सारे ऑप्शन हैं, पर यहाँ पर आप देखोगे ये टूल नाम का एक ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पर अगर आप क्लिक करोगे तो बहुत सारे थ्री डी मेसेस या थ्री डी बेसिक शेप है जिनकी हेल्प से आप कुछ भी मॉडल आगे कंटिन्यू बना सकते हैं। तो यहाँ पर एक एक मॉडल जो है, ये सारे मॉडल हम लोग यहाँ पर देखेंगे आगे, पर लास्ट क्लास का तो जो हमने पढ़ा था उसको जल्दी से रिपीट करते हैं। तो एक क्यूब लेते हैं, यहाँ से क्यूब को ड्रॉ करते हैं, इसे नॉर्मल क्लिक करके ड्रॉ करना है और बार बार आपको ड्रॉ नहीं करना है यहाँ पर, नहीं तो प्रॉब्लम होगी। तो क्या करना है आपको, अभी अंडू कर लेना है ये, और जब आप फर्स्ट बना लोगे तो आप यहाँ से ड्रॉ मोड से बाहर आएंगे और एडिट मोड पे एंटर कर जाएंगे। जैसे आपने एडिट मोड पे एंटर किया, आप देखो यहाँ पर इसको रोटेट करके ये थ्री डी व्यू आ चुका है। अब इसको कंट्रोल कैसे किया था, सीन को कंट्रोल करना है। रोटेट करने के लिए हम क्या करते हैं, माउस के राइट बटन को सिंपली क्लिक करके ड्रैग करेंगे, आपका ऑब्जेक्ट या सीन पूरा रोटेट हो रहा है। अगर आप आल्ट के साथ में राइट माउस बटन प्रेस करके चलाएंगे तो ये मूव हो रहा है, और अगर कंट्रोल के साथ राइट माउस बटन प्रेस करके चलाएंगे तो आपका ये जूम हो रहा है। सेम काम आप यहाँ से कर सकते हैं। ये देखिए नीचे रोटेशन का ऑप्शन आ रहा है, रोटेट कर सकते हैं। जो काम आप यहाँ पर कर रहे थे नॉर्मल राइट क्लिक करके, वो काम आप यहाँ से भी कर सकते हैं। इसी टाइप से आप आल्ट के साथ में इसको मूव कर रहे हैं तो आप आल्ट के साथ में अगर क्लिक नहीं करना चाहते तो यहाँ पर मूव बटन को क्लिक कर। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ राइट अगर आप यहाँ से करना चाहते हो तो नॉर्मल आपको लेफ्ट बटन क्लिक करके करना है, ठीक है। अगर आप शॉर्टकट आल्ट या कंट्रोल के साथ में करना चाहते हो तो राइट माउस बटन आपको यूज़ करना है, ठीक है। तो यहाँ पर लेफ्ट माउस बटन चलेगी आपकी। जूम करने के लिए भी ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ से क्लिक करके सिंपली जूम कर सकते हैं। हमने लास्ट में ये भी पढ़ा था कि आ, ये मॉडल कहीं पर भी हो सकता है, तो एफ प्रेस करेंगे वो बिल्कुल सेंटर पे आएगा मॉडल। तो यही काम यहाँ से भी किया जा सकता है। देखिए फ्रेम का एक ऑप्शन आ रहा है, आपने क्लिक किया वो सेंटर पे आ गया। तो इस तरह से आपने इसको कर लिया। अब आज की क्लास में हम देखेंगे कि ऑब्जेक्ट को हम किस तरह से कंट्रोल करते हैं, ठीक है। तो सेम काम यही हमें ऑब्जेक्ट के साथ करना है। तो चलो समझने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक और ऑब्जेक्ट बना लेते हैं, ठीक है। दूसरा भी ऑब्जेक्ट हमारे पास में होना चाहिए। तो अगर दूसरा ऑब्जेक्ट चाहिए होगा तो आप टूल जो पैनल आ रहा है यहाँ पर आप देखोगे कि ये सब टूल का एक ऑप्शन आ रहा है। यहाँ जाने के बाद में आपको यहाँ से एक नीचे अपेंड का ऑप्शन मिलेगा। आप इस अपेंड के ऑप्शन को जब आप क्लिक करोगे तो आप देखोगे यहाँ फिर से आपका थ्री डी मेश का एक पैनल खुल रहा है। इस बार ही आप दूसरा कोई मॉडल ले सकते हो। इस बार ही हम ये रिंग नाम का एक ऑप्शन आ रहा है, इसको लेते हैं। तो आप देखोगे यहाँ पर सब टूल में अब दो ऑब्जेक्ट आ गए हैं, एक में आपका क्यूब है और दूसरे ऑब्जेक्ट, दूसरी लेयर जो आपको दिखाई दे रही है उसको यहाँ पर रिंग आ रहा है। तो अब ये रिंग इसके अंदर ही है, आप इस रिंग को बाहर लाना चाहते हो तो कैसे लाओगे? तो देखो यहाँ पर मूव, स्केल और रोटेट ये तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है। आपको मूव पर क्लिक करना होगा। जैसे आप मूव पर क्लिक करोगे आप देखोगे यहाँ पर ये कुछ गिज्मो का ऑप्शन आ रहा है, इसको गिज्मो कहते हैं। इसमें तीन ऑप्शन आपको मिलते हैं, थोड़ा सा जूम करके दिखाएंगे आपको। यहाँ पर देखिए ये एरो आ रहा है ग्रीन करके, एक एरो ये आ रहा है रेड से, एक एरो ये आ रहा है ब्लू से। तो ये वाई एक्सिस होता है, ये एक्स एक्सिस होता है रेड वाला, और ये ब्लू वाला जेड एक्सिस होता है। इसी टाइप से एरो के बाद में आप देखोगे ये बॉक्स आ रहा है ग्रीन, रेड और ये ब्लू। तो ये तीनों वाई, एक्स और ये ब्लू वाला जो है जेड बॉक्स है। इसी टाइप से तीन सर्कल आपको मिलेंगे, ध्यान से देखेंगे तो ये ब्लू सर्कल है, रेड सर्कल है और ये ग्रीन सर्कल है। तो तीन कलर मिल रहे हैं, रेड, ग्रीन, ब्लू, और तीनों को एक्स वाई जेड एक्सिस बोलते हैं। तो अब इनका यूज़ करना है, तो अब इसका यूज़ कैसे करोगे? अगर आप यहाँ से देखिए आपने सब टूल में ये क्या सिलेक्ट किया हुआ है, रिंग। तो अगर आप रिंग को मूव करना चाहते हो तो ये एरो वाला ऑप्शन आप यूज़ करोगे। देखिए ये एरो आ रहा है ना, ये भी एरो आ रहा है। अगर इस एरो को क्लिक करके, नॉर्मल क्लिक करके आप ऊपर नीचे करोगे तो ये ऊपर नीचे मूव करेगा। रेड वाला ये मूव करेगा लेफ्ट एंड राइट के लिए, और इसी टाइप से ब्लू वाला एरो आपको बैक एंड फॉरवर्ड आगे पीछे लेके जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं, ये टॉप से देख सकते हैं परफेक्ट। आप थोड़ा सा जूम आउट करते हैं और ये देखिए आगे पीछे जा रहा है ये एक्स, ठीक है। इसी टाइप से अगर आपको स्केल करना है तो आपको अगर वाई में स्केल करना है तो देखिए ये वाई में स्केल बढ़ेगा, यहाँ से एक्स में और यहाँ से ये जेड में स्केल को बढ़ा रहा है, ठीक है। अब रोटेशन करनी है तो ये देखिए यहाँ से रोटेट भी हो रहा है, ब्लू वाला रोटेशन कर रहे हैं और ये ये रोटेशन आपका वाई एक्सिस में हो रहा है और एक एक्स रोटेशन है, ये भी हम यहाँ से कर सकते हैं। तो आपको तीन ऑप्शन मिल रहे हैं किसी ऑब्जेक्ट को मैनिपुलेट करने के लिए।
यहाँ से आप अगर लेयर चेंज करते हैं तो इस पर भी काम कर सकते हो, सेम काम इसके साथ भी कराया जा सकता है। तो हम चाहते हैं इसकी थोड़ी सी हाइट बढ़ जाए, तो ये बॉक्स यूज़ करेंगे हाइट बढ़ाने के लिए। हम ये चाहते हैं कि थोड़ा सा ये ऊपर आ जाए ऐसा कुछ, और हम चाहते हैं ये एक्स एक्सिस में, तो इसको मूव कराते हैं। पर ये देखिए इसके ऊपर ओवरलैप कर रहा है, एफ प्रेस करते हैं ताकि ये सेंटर पर आ जाए, और थोड़ा सा जूम आउट करते हैं और इसको हल्का सा और ऊपर लेके आते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमने प्लेस कर लिया है। पर अगर हम साइड से देखेंगे तो थोड़ा सा ये यहाँ पर होना चाहिए। तो ये हम ऐसा इसीलिए कर पाए क्योंकि हमारे पास में ये तीन टूल जो थे वो अवेलेबल थे। कहाँ से मिलते हैं ये तीन टूल? तो ऊपर आप देखोगे ये मूव टूल है, स्केल टूल है और रोटेट टूल है। आप तीनों में से किसी पर भी क्लिक कर दोगे इन तीन में से, तो यहाँ पर ये टूल आपको कंप्लीट मिलेगा। तो आप देख लीजिए यहाँ पर जो मूव टूल है ये एरो वाला जो ऑप्शन है ये है, और जो ये स्केल टूल है ये ये बॉक्स बन के आ रहे हैं, ये स्केल के लिए होते हैं, और रोटेशन के लिए सर्कल बन के आ रहे हैं। तो आप इनमें से कोई भी टूल एक्टिवेट कर दोगे यहाँ तो सब साथ में ही आपको मिलेगा। एक चीज़ और यहाँ पर देखने वाली है, अगर आप ये फ्रेम को, इस फ्रेम को अगर आप मूव करोगे तो आप यहाँ से भी मूव करा सकते हो इस तरह से, ठीक है। ध्यान रखना यहाँ से कि ये जो मूव हो रहा है ये सिंगल एक्सिस पे हो रहा है, ये देखिए सिंगल एक्सिस पे, पर यहाँ से जब आप करते हो ना तो थ्री एक्सिस पे एक साथ मूव आप करा सकते हो। बस ये दोनों में फ़र्क है, ठीक है। यहाँ पर एक ऑप्शन और देख रहे हैं, सेंटर पे एक स्क्वायर दिखाई दे रहा है, तो ये स्केलिंग के लिए होता है। आप जब यहाँ से स्केल करते हो ना तो किसी एक डायरेक्शन में ही स्केल होता है, या तो इसकी विड्थ बढ़ रही है या फिर डेप्थ बढ़ रही है या हाइट बढ़ रही है। पर आपको लगता है कि पूरा ऑब्जेक्ट एक साइज रीसाइज हो, छोटा बड़ा हो, तो ये सेंटर में जो येलो कलर का बॉक्स आ रहा है ना, इसको क्लिक करेंगे तो देखिए ये पूरा का पूरा रिसाइज हो रहा है। ऐसा नहीं है कि खाली इसकी विड्थ बढ़ रही है, है ना। तो आपको अगर केवल सिंगल एक्सिस पे कोई विड्थ बढ़ानी है तो आप इन बॉक्सेस का यूज़ करेंगे। अगर आप ओवरऑल साइज़ को बढ़ाना चाहते हो तो आप अपने ऑब्जेक्ट के ये सेंटर वाले स्क्वायर को यूज़ करोगे। तो ये गिज्मो आया कहाँ से है? ये यहाँ से आया है। स्केल, रोटेट या मूव टूल किसी को भी आप क्लिक कर सकते हो। अब आप चाहते हो कि आपका ये काम हो चुका और ये गिज्मो यहाँ पर अब दिखना नहीं चाहिए, तो आप अपने कीबोर्ड से क्यू बटन, डब्लू के पहले जो टैब बटन है आपकी, टैब बटन के बगल में क्यू, क्यू फॉर क्वीन, ये बटन आप प्रेस करोगे तो वो गिज्मो आपका चला जाएगा। या फिर यहाँ से भी आप देख सकते हो, ये देखिए मूव, स्केल और रोटेट टूल तीनों से ये गायब हो चुका है। पर किसी में भी क्लिक करोगे जब भी आपको चाहिए होगा तो ये आ जाएगा। पर ये किसका गिज्मो है? जो भी लेयर यहाँ से सिलेक्ट होगी। तो अभी हमने यहाँ से क्यूब वाली लेयर सिलेक्ट की हुई है। अगर आप रिंग वाली लेयर सिलेक्ट करोगे तो ये गिज्मो उसका हो जाएगा। तो अब जब आप इसको स्केल करोगे तो इस या रोटेट करोगे तो वो रिंग जो आपका मॉडल है वो आपका वर्क में होगा। ठीक है, आप यहाँ से अगर आप क्यू प्रेस नहीं करना चाहते तो आप यहाँ से क्यू प्रेस करने का बेसिकली मतलब होता है कि आप इन तीनों टूल से बाहर आ रहे हो, तो हम यहाँ से डायरेक्ट ड्रॉ टूल को क्लिक कर सकते हैं। देखिए गिज्मो गायब हो चुका है यहाँ से। तो अब आप समझ गए होंगे कि अगर ऑब्जेक्ट को एक दूसरे के ऊपर प्लेस कराना है तो फिर हमें इन टूल्स की ज़रूरत पड़ती है, और इन टूल्स को जब आप क्लिक करोगे तो आपका गिज्मो आ जाएगा जिसके पास में तीन टूल्स होते हैं। ये तीन टूल यही वाले हैं इसके पास में, रोटेशन टूल, स्केल टूल और मूव टूल। तो इनका शॉर्टकट भी होता है, अगर आप शॉर्टकट यूज़ करना चाहो, हमने क्यू प्रेस कर दिया और अगर हम शॉर्टकट यूज़ करना चाहें तो देखिए यहाँ पर शॉर्टकट यूज़ करेंगे। अगर हम डब्लू प्रेस करेंगे तो देखिए ये टूल आ गया। अगर हम ई प्रेस करेंगे, ई फॉर स्केल, ये टूल आ गया। अगर हम आर प्रेस करेंगे, आर फॉर रोटेशन, ये टूल आ गया। तो आप शॉर्टकट की भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप इसको रोटेट कर लीजिए यहाँ पर। अब एक चीज़ और है, देखिए यहाँ पर जब हम इसको रोटेट कर रहे हैं तो यहाँ पर पॉइंट वैल्यू चल रही है नीचे, देखिए सिक्सटीन पॉइंट समथिंग। आप चाहते हो कि कंप्लीट वैल्यू चले, ये दशमलव या डेसिमल वैल्यू ना मिले, तो आप शिफ्ट बटन को प्रेस करके जब आप चलाओगे तो देखिए पाँच पाँच का जो स्नैपिंग पॉइंट आगे बढ़ रहा है, है ना। तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम इसको अंडू करते हैं, हम चाहते हैं परफेक्ट ये बिल्कुल वर्टिकल हो जाए, तो शिफ्ट के साथ में हम पहले से ही शिफ्ट बटन प्रेस करके रखेंगे। अब देखिए 90 डिग्री ये परफेक्ट रोटेट हो गया, तो रोटेशन भी मिल गई। अब इसको मूव करके कहाँ रखना था हमको, यहाँ पर। तो आप ये, ये एरो भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर। तो ये तीन टूल आपने आज सीख लिए हैं। हम अगले सेशन में मिलेंगे कुछ नए टॉपिक के साथ में। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, बेल आइकन बटन को ज़रूर दबाना ताकि नई वीडियो आपको जल्दी से मिले। हम इसकी पूरी सीरीज कवर करेंगे ZBrush की और बहुत ही डिटेल में इसको सीखने वाले हैं। तब तक के लिए थैंक यू.